Increment and decrement operator, ये जो ऑपरेटर है ये Unary Operator है और सिंगल वेरिएबल पे यूज होता है। जो binary operator plus minus multiplication, ये सारे बाइनरी ऑपरेटर हैं। मतलब इनको ऑपरेशन करने के लिए आ, क्या कि कम से कम दो वेरिएबल चाहिए, तभी जाके हम उस ऑपरेटर का यूज़ कर सकते हैं। लेकिन Unary Operator क्या होता है कि ये सिंगल वेरिएबल पे हम यूज़ कर सकते हैं। अब अगर कहीं पे लिखा है कि a is equal to a plus one, a is equal to, या फिर b is equal to b minus one, तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि b में एक वैल्यू माइनस कर रहे हैं, फिर उसको अपडेट कर रहे हैं, जैसा कि पहले हमने देखा था। यानी कि यहाँ पे बस हम सिंपली एक वैल्यू को माइनस कर रहे हैं। तो उसी को थोड़ा इजी वे में करने के लिए ये हमारे पास जो ऑपरेटर आया है ये है Unary Operator. तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं ए प्लस प्लस और बी माइनस माइनस। तो यानी कि दो हम साइन दे देंगे तो ये हमारा Unary Operator हो गया। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं प्लस प्लस ए और इसको माइनस माइनस बी। दोनों का काम सेम है, ये भी वैल्यू को इंक्रीमेंट करता है और ये भी ये वैल्यू को डिक्रीमेंट करता है। यहाँ पे इसको हम बोलते हैं क्योंकि ऑपरेटर जो वेरिएबल के बाद जो साइन है ये होता है पोस्ट फिक्स और ये होता है प्रीफिक्स। फिलहाल तो ये दोनों सेम वर्क कर रहा है, लेकिन इस दोनों में बहुत मेजर डिफरेंस है। और यूनरी ये जो ऑपरेटर है बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है क्योंकि बहुत सारे जो कंपटीशन होते हैं उसमें इससे रिलेटेड क्वेश्चंस होते ही होते हैं। तो अब जैसे यहाँ पे हो गया कि ये दोनों सेम है। अब एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे यहाँ पे मैंने ले लिया a is equal to five, b is equal to six। तो a plus plus मैंने लिखा, a माइनस माइनस लिखा, b plus plus, b minus minus, plus plus, b minus minus b। अब ये सारे अगर एग्जीक्यूट होंगे तो इसका क्या वो इफेक्ट होगा। तो अब है कि एक जगह हमारा ये वैल्यू स्टोर है a, दूसरी जगह स्टोर है b। तो यहाँ पे b में कितना है, सिक्स है, a में फाइव है। तो a प्लस प्लस, तो ये क्या करेगा, वैल्यू को इंक्रीमेंट कर देगा, सिक्स हो गया। A माइनस माइनस, फिर ये माइनस कर देगा, फाइव हो जाएगा। फिर कहता है b प्लस प्लस, तो b एक increment seven, b minus minus, तो ये सिक्स हो गया। फिर प्लस प्लस b, तो ये सेवन हो जाएगा। फिर माइनस माइनस बी, ये सिक्स हो जाएगा। तो अभी जो करंट वैल्यू है ए में फाइव है और बी में सिक्स है।
अभी तो यहाँ पे सेम वर्क हुआ, अब इसमें जो डिफरेंस है वो हम कैसे देखेंगे। एक जो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ताकि याद रहे, ये पोस्ट फिक्स एंड यो प्रीफिक्स। पोस्ट फिक्स में क्या होता है कि फर्स्ट कैलकुलेट या कंप्यूट, देन इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट, पोस्ट फिक्स। प्रीफिक्स में first increment, decrement, then calculate और कंप्यूट। ये अगर याद रहेगा तो कभी भी कोई भी कंफ्यूजन नहीं होंगी। वैसे भी पोस्ट फिक्स यानी कि पोस्ट वैसे मतलब बाद होता है, प्री मतलब पहले होता है, तो प्री हो गया तो पहले इंक्रीमेंट कर दें और पोस्ट है तो बाद में इंक्रीमेंट करें, बस। अब यहाँ पे जैसे एक एग्जांपल मैंने लिया, यही a is equal to B, और यहाँ पे तो यहाँ पे मैंने ले लिया a plus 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 B और इसको मैंने स्टोर करा दिया x में। अब यहाँ पे वैल्यू क्या होगा, तो अब यहाँ पे a, a में वैल्यू अभी क्या है फ़िलहाल हमारा पाँच फाइव है और b में सिक्स है। अब ये क्या होता है, यहाँ पे सेमीकोलन अगर दे दिया, a फाइव है, ये क्या पोस्ट फिक्स है और ये प्रीफिक्स। पोस्ट फिक्स मतलब पहले कैलकुलेट, यानी कि यहाँ पे कोई चेंज नहीं होगा। और b में हमारा क्या है, फर्स्ट इंक्रीमेंट, तो b कितना है सिक्स, और कैलकुलेट हमारा ऐसे होता है, कंप्यूट इधर से सारा एक्सप्रेशन कैलकुलेट होगा और इसमें असाइन हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या है प्रीफिक्स, तो सेवन सिक्स है तो सेवन हो जाएगा, प्लस प्लस है प्रीफिक्स, और ए में कितना है फाइव, तो सेवन प्लस फाइव कितना हो गया ट्वेल्व। तो अब अगर यहाँ पे एक मेमोरी लोकेशन ले लें हम, यहाँ पे एक्स हो गया तो हमारा ट्वेल्व इसमें स्टोर हो गया। अब जैसे ये लाइन कंप्लीट होगी तो अब जो, क्यों, क्योंकि ये पोस्ट फिक्स था तो लाइन यहाँ से बाहर आने के बाद ए का जो वैल्यू कितना था फाइव है, तो ये अब सिक्स हो जाएगा। एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, यहाँ पे x है, x में मैंने ले लिया क्या a plus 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 minus minus b plus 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 a. अब इसमें a में अगर, हाँ, और एक क्वेश्चन रहा कि ये लाइन एग्जीक्यूट होने के बाद x, a और b का क्या वैल्यू होगा, ठीक है। तो अब क्या है कि a, a में हमारा वैल्यू कितना है यहाँ पे सिक्स है, b में कितना है सिक्स है, ए में कितना है, सिक्स है, ओके, मतलब सारे में सिक्स ही है। तो अब यहाँ पे क्या है कि ये पोस्ट फिक्स है, इसको हम नहीं देखेंगे, ये प्रीफिक्स है, तो प्रीफिक्स है तो ये फाइव हो जाएगा पहले ही। यहाँ पे बी है तो ये अभी का अभी फाइव हो गया। ये भी प्रीफिक्स है ए, तो ये कितना हो गया, सेवन हो गया। तो ये हमारा क्या हो गया, यहाँ पे सेवन हो गया, तो ये भी हमारा इंक्रीमेंट हो गया सेवन। अभी यहाँ पे एक थोड़ी सी कंफ्यूजन हो गई क्योंकि यहाँ भी एक है, तो इसलिए अभी इसको हम मैं नहीं बताता हूँ, नहीं तो अभी मैं नहीं चाहता कि कोई भी कंफ्यूजन क्रिएट हो। मैं दूसरा एग्जांपल एक लेता हूँ। एक्स में यहाँ पे A plus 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 minus minus B, ठीक है। तो अब ए में क्या है, ए में हमारा वैल्यू कितना है, जैसे अब फ्रेश वैल्यू ले लेते हैं, यहाँ पे ए में हमारा थ्री और बी में हमारा फोर ले लिया, तो ए में कितना हो गया थ्री और बी में कितना हो गया फोर। तो ये क्या पोस्ट फिक्स है और एक्स, तो इसमें हम कुछ नहीं देखेंगे, ये क्या है प्रीफिक्स, तो यानी कि पहले कैलकुलेट होने से पहले इसको इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट कर दे थ्री, तो ये थ्री हो गया, थ्री प्लस थ्री कितना हो जाएगा सिक्स, तो एक्स में हमारा क्या हो जाएगा सिक्स। यहाँ पे अगर x ले लूँ तो सिक्स हो गया। और अब जैसे ये लाइन एग्जीक्यूट ख़त्म होगी तो ये पोस्ट फिक्स था तो थ्री था, तो अब ये फोर हो जाएगा। एक और एग्जांपल ले लेते हैं ताकि इजी रहे। यहाँ पे मैंने x ले लिया, y ले लिया, a ले लिया, b ले लिया, टू थ्री ओके। और x में मैंने क्या लिखा, a plus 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 B plus plus, और यहाँ पे y में क्या लिखा, माइनस माइनस ए, और फिर लिखा प्लस प्लस बी। तो अब यहाँ पे जो होगा हम चार एड्रेस ले लेते हैं। यहाँ पे क्या हो गया, एक्स वाई ए बी, तो ए और बी में टू थ्री, ए में कितना है टू हो गया, बी में कितना है थ्री, दोनों पोस्ट फिक्स हैं तो कुछ नहीं हुआ, three plus two is equal to five. क्यों? क्योंकि दोनों पोस्ट फिक्स है, post fix, three plus two is equal to five हो गया। लेकिन जैसे ये लाइन ये कंप्लीट होगी, ये पोस्ट फिक्स था तो अब ए का वैल्यू इंक्रीमेंट होकर थ्री हो गया, बी का वैल्यू फोर हो गया। तो अब ये जब लाइन ऑपरेट होगा ना, मतलब कंप्यूट होगा, तो ये अपडेटेड वैल्यू यूज होगा, तो ए का थ्री और बी का फोर, और दोनों प्रीफिक्स हैं। तो यहाँ पे अब क्या होगा, ए माइनस माइनस है तो टू हो गया और ये यहाँ पे क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, तो यानी कि फाइव हो जाएगा, ये टू हो जाएगा और दोनों को अब एडिशन है यहाँ पे, two plus five is equal to कितना, सेवन। तो ये जो पूरी दो लाइन एग्जीक्यूट होने के बाद जो ए का जो वैल्यू है टू होगा, बी का जो वैल्यू है थ्री होगा, एक्स का फाइव होगा और वाई का सेवन होगा। मेरे ख्याल से ये पोस्ट फिक्स और प्रीफिक्स पूरा क्लियर हो गया। अगर क्लियर नहीं होगा वीडियो को दोबारा देख लो आप, हो जाएगा।